देखने वालों को अदाब अर्ज हो आज साधना के ना होने पर मैं ये प्रोग्राम करने के जा रहा हूँ उमीद है कि आपको भीवी अच्छा लगेगा सबसे पहले मुझे पता चला है कि एक साथ साल का औरत एक 55 साल के मर्द के साथ संबंध थी एक साथ साल के इनसान और एक साथ साल के औरत लुशिया बेई और एक जांगर एक गवईया जिसका नाम खे एम इन दोलों में संबंध थे और संबंध कितना दूर तक चला और यह संबंध के वज़ा आप जानते हैं आशकल मौज है मौज मस्ती बनाने के लिए तो फिल्म बना इस तरीका फिल्म की जिस तरह से वो लोग ने नजाइस तालुकाग तालुकात रहे दोनों के अंदर में तो दोनों ने फिल्म बनाया तो शोशल मेडिया पर फैला दिया, तो ये बाद में ये गवया सांगर एस्वी देख लिया बजाकर के नालिस की, क्योंकि बेज़ती भईया, दो परानी के मामला दुनिया भर देखते हैं इस वक्त, तो इसलिए बहुत बेज़ती हुआ, तो जाकर के नालिस की, अब ये ये फिल्म बनाए थे, खुद इसको फैलाया है शोशल मेडिया पर, निकेरी में जो सिपीर का हक्या, जो सिपीर ने गिरफतार हुई, एक कैड़ी ने, एक कैड़ी ने जो जेल तोर करके भगा, दियॉन ग्रिफित, 24 मार्ट 2019 के बाद है, तो ग्रिफित के गिरफतार करने क बाद जब उन्हें लोग वापस लाया है, तो बाद में पता चला कि उनका मृत्ती हो गई, तो 18 सिपीर गिरफतार हुआ, 18 मसे, कुछ लोग छुटा, फिर छुटा, अब जा करके फिर 2 सिपीर छोड़ दिया गया, अब 15 सिपीर अभी जेल में है, 15 सिपीर जेल में है, और ये 15 लोग को देर्टक दाख के फरलेंगी दी गई है, अब बहुत अफसोस के बात है, एक आदमी एक कैईदी का मौत हो गया, इतना सिपीर पता नहीं है कि वो जा किया, भाईो बेहों ये तो मामला निकेरी के, और निकेरी के मामला जिस तरह से आप जानते हैं, रईस हंग अवर उम्राव सिंग के जो मृती हुई, इनका लाश मिला है गया ना में, जो लोग सामान के साथ गिरफतार हुए हैं, जो चार वगएरा जिसमें कोकाईन था, वो जो तो गिरफतार हुआ है, लेकिन जो हत्या की हैं उम्राव सिंग का, और हत्या करने के बाद, उनका में कोई गुलफ़तार नहीं हुआ है, लोग जाना चाहते हैं कि उम्राव सिंग के मुकदमा में, हत्या के मुकदमा में कितनी लोग गुलफ़तार हुआ है? पर्रोकौरो seminar हमारा देश का और पर्रोकौरोंotional गया ना कि इन तोनों के अंदर में कोई ऐसा रपॉर्ट होना चाह जिससे पता चले कि इनका हत्या किसने की है हमारे स्विरी नाम के सभी सुनने वालों और तीफी के देखने वालों भाई बहिदो आप लोग जानते हैं कि बरकोपॉंदों में एक चेस्टना नाम के हवाई जहाज करेश हुआ मतलब कि गिरा शायद उन्हें गोली मार लिया गया या उन्हें उस पर गोली चलाय गया और वो फ्रिख्टर वहाँ गिरा है जहां पर रेजबान है तो रेजबान के आसपास में करीम साथ आठ नौ किलमेटर संदरेई से दूर में जाकर के यह प्लेइन गिरा है और मुम्किन है इस प्लेइन में जतनी समान था लोग ने लूट करके भाग गया है खलिया प्लेइन तो ब्राजिल से आया आएगा तो नहीं स्यूरी नामें अरे खलिया हाँ कहा जा रहा है तो इस बताएगा कि तो इसलिए ये फ्लिक टाइख ड्रेक्स फ्लिक टाइख चेस्ना फ्लिक टाइख ये समान लेकर के ब्राजिल से आया है शूरी नामें ब्रकपोंदों में ये हवाई जहाज पर मुम्किन है ये गिर पड़ा ये गोली चलाग और इनका जतनी समान है लोग लेकर के भाग गया है पिलोट को करीबन साथ आठ मेटर वहां से खिंच करके बाहर निकाल करके लोग छोर करके चला गया है इसलिए पिलोट अभी पिलोट का लाश मिला है लेकिन हवाई जहाँ जर गया है ऐसे देखने में आया है भाईयो मैंनों कि ये पिलोट ब्रसलियान है ब्रसलियान से नाशनाली टेट इन पर है और पता भी चला कि ये कोलूम्बिया में इनका जन्म हुआ है अब ये बात कारवाई ये अंदे सुक होगा कि ये चैसना हवाई जहाँ सुरुना में क्या करने के लिए आया था और कैसे ये हवाई जहाँ ब्रकोपूंदो में करश हुआ है जन्ता अक्सी जो OEMC पे जो आयलान किया था फाक बॉंस लेडर दयान द्वार का जी ये ओफर लिखंट वातस्चाप मिल्टी प्रपोस कुरांटेइन प्रेक का जो सभाकती है ये धंकी दिया इल्टिमाटम दिया तो द्यातका प्रेल इसलिए निकेरी में निकेरी के जो स्टिक्टिंग रैस नाशनल इंस्टिटूट जो आगरों के तरफ से है इन से बाचित किया और बाचित करते हुए मुझे पता चला है भाया जी कि 25 पंसेफ़ मिल्यों पैसा कम करता के लिए स्टॉर्ट कर दिया गया है 25 पंसेफ़ मिल्यों अब उन लोग को मिलेगा क्योंकि दैनल द्वरका ने धंकी दिया था आपसी बढ़ाने के लिए तीन लोग गिरफ्तार हुआ है सरमक्का में प्यारे लोग एक अदमी जिसका नाम है एन एस सर्थ शुदेश के बिटिया के साथ ये था लेकि ये रिलाट्सी ये संबंद इनका बेटी ने यानि इस आदमी से छोड़ दिया एन एस से लेकिन बार बार में ये एन एस इस बच्ची का पीछा किया और इसलिए ये बच्ची ने रेक्सर के पाँ जा करके बस खेल में बफैल कमां की ये लोंडा फिर उसके आस पास में जाता था और मा को भी बच्ची के मा को भी धंकी दिया जो बालकॉन पर खड़ी थी और वहां पर मुशिक बजाते हुए सरक से पास हुआ इसलिए मा ने कुछ कहा इतो इनका पती शुदेश ने जा करके पूछ पास करने लगा तो बड़ी मार पिछुआ है वो दोनों लोग जो साथ था और इस आदमी शुदेश बड़ी मार पिछुआ और तीनों को सिपाही गिरिफतार कर लिया है कि इनों जिल में है सरमका में एक आउटो बस्टीडर एस खे भाईया जी रातरी के समय आठ बजे शराब पी करके एक दूसरा गारी में धक्का मार दिया जबज़ जबज़ धक्का हम तो से इतना बात बचाई दा भाईया कि इस धक्का से दोनों गारी तूट शित्रा गया है पुलिची इन्हें लेकर के गया विरो पर इन्हें दिया फूकने के लिए और ये बलास जब फूकने लगा तो नीख हॉंदट फैफ्ट खरम इनके सरी में धारू था आप तो जानते हैं कि इनका रेविवेश इन्हें तुख्क लिया गया है रेंडी एस दुर्ट फरसलाफद देर्ट काप्रिल को सिपाही इन गिलवतार की है अपने मैया के गहना चोरी करके बेश दिया घर के साउदा जो था कुगरू में वो जाकर के बेश दिया इसलिए नालिस की मैया ने और रेंडी को सिपाही ले जाकर के बंद की है भाईया जी दो आदमी एक ताक्सी लिया और ये ताक्सी हो खस्तराश चिलिया ये पहुचा शालिस ब्रुख में तो वहाँ पर ये लोगने गारी को रुक वाया इस दोनों ने एक निकारा एक बंदुख यह खबेर और एक छूरा अब इन पर तूप परा भाया शुफिर को पर लेकिन बेचारा केमारी खोल करके कूद परा बाहर जिए बाहर निकला तब लेकि ये दो गारी लेकर के और भागने लगा लेकिन ये भागते हुए समय पॉंपू स्तरा के कंडाल में ये गारी घुज गया और ये गारी उलिड गया चार उपहिया उपर में आप समझ सकते है बपा कितना नुक्सान ये शफिर को हुआ ना पैसा मिला और जो गारी था वो गारी भी तूट गया है ये तो खुशी के बात है बपा कि जब लड़का स्कूल जा रहा है तो कुछ खाने के लिए दे जाना चाहिए अब ये पाउसो महार्जो जब स्कूल जा रहा था ये कहा नहीं कि यश्यशी कलास में रहा फुरीबर कलास में रहा कौन कलास में रहा जब स्कूरू और ब्रेट खाता था तो स्कूल महार्जो कम से कम तो इन्हें कुछ रहा खाने पीने के हमारे लोग के अंदर में भूखे पेट भाईया लोग स्कूल जाया करता था स्वो मोहार्जो को तो सुकरू और ब्रेट मिलता था तो उन्हें खुश्याली होना चाहिए और आज ये आदमी ब्रेट और सुकरू खाने के बाद आज ये इनकी पास बहुत दौलत थे बप्पा कि वो गींते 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 रह जाएगा और खतम नहीं होता ये है स् फुट्बालर्श बाल खेलते हुए बाल एक आदमी के तरेंप चला गया और ये तरेंप जब गया तो लोग ने उस लेने के लिए अपने आपको बता रहे थे कि वो सिपाही है मिलिटेर है और ये परिवार ड़ गया हम परिवार रामसुद के बारें बात करते हैं लेकिन ये बाल फुट्बाल इनकी तरेंप नहीं पीछे वाला एक हनार के तरेंप बाल पहुछा तो ये परिवार ने कहा इनसे कि आज बाल नहीं कल आकर के ले जाएं क्यूंकि बाल यहां नहीं मुम्किन है कि बाल प्रोस के परासी में चला गया है बस ये लोग इस बात से सहमत नहीं हुआ और बड़ी मार मारी परिवाज रमसुत के वो मार मरले बपाप इसलिए ये कहा जाकर के सिपाई से कि हम लोग के इतना मार मरले हैं ये सब माफिया है और अब ये बात आगे अंद्शुक होने को जा रहा है 2018 में फीना बंक बड़ी फाइदा किया है फीना बंक मुनावब की है फीना बंक में कम से कम फाइदा हुआ है और ठीटाल इंकॉमस्टिंट फाइना बंक इनले फ्टेग बड़ी पैसा के मात रहा है का बंक के लोग बड़ी पैसा कमाता है ने कि पैस मिलियों पैसा अभी तक होलान के सरकार सुरिणाम के सरकार को नहीं देना चाहते हैं हमारा गौफनर जो संट्रेल बंक का है बैया तरिक्स ने एक दिल खासी के साथ ने जलान को गया था ये पैसा लेने के लिए लेकिन ये प तो कदमा चला रहा है उपमा मिनिस्टेरी को उपर ने खंटीन 25 मिलियों यानि ये पैसा वापस लाने के लिए सुरिणाम में क्यूंकि ये सुरिणाम के पैसा है और खरीब जनताओं के पैसा है आखरों बेर स्ट्वे ने खंटीन शुरुआत हो चुका है काका एफ में या ये शुरुआत हो चुका है बहुत से लोग जाते हैं देखने के लिए आप घेला तरी को दस मुझे तक के ये बिर्स में भाग ले सकते हैं हमारे देश में होफ कपितें फैब्रीस लामू आया है एरो मिनिस्टर का महमान है ये अपने गाउं के लिए कुछ बाचित करने के के लिए आया है मुमकिन है कि आ करके और जंका से बात चुक करेगा यह फिनांसियन का तोरन एक तोरन के बात है काका वो घड़ी जहां पर फसा अभी तक कोई फसा पड़ा है अब आप मुझसे बात करेंगे मिनेस्टर फिनांसियर भीतर मैटा है क्या कर रहा है उनका डख जो है डख खोट वो तुट करके लटक गया और जो उसका जहाँ नीचे जहाँ बालकॉन है किसी ने धक्का मार दिया है वो छितरा गया है मिनेस्टर कुछ नहीं करता है मिनेस्टर हुवदरात को चाहिए टेमरमान पैसा भार करके ये सब समश्या को हल करने के लिए और जो घरी उपर में खड़ा है एक जगा उसको ही मरमत करवाना चाहिए ये फिनांसिन तोरन हर एक उस तोरन के घरी देख करके कांप जाते हैं मिनेस्टर इमुदर कलॉक खारी पारेर हम लोग के देश में सब लोग चिंटा करता है डॉलर्स नहीं मिलता है लोग को अपना पैसा बांक नहीं देना चाहते हैं अब आप बताईए कि देश के अंदर में क्या हो रहा है ये डॉलर्स जो है यू एस डे डॉलर जिनों का पैसा बंक में है वो लोग को ये पैसा खुद ओकर पैसा नहीं देता है बंक वह या ये तो वरा गरबर है इसलिए शाम बिंदा कहते हैं रखे ले मुद नित में दहांदन इनधार सितन बैस खास तफान अमेरीकां से डॉलर ऐसे करके हम आगे चल करके बताना चाहूँगा कि भईया जी मखेंत कनाल व्यक के रस्ता पर चाली साल का ओउट वस्ट्यूजर दी सुनिल इतना दारू पी रखा का इतना दारू याने कि 2020 तक दारू पी सकते हैं ये पास मरतबा ओउट दारू पी ये थे अरे नसा इसलिए जाकर के मुनिक के गारी में धक्का मार दिया वो बिशारी के गारी भी छितरा गया इसलिए ये आदमी का रेइड़ वेस इंत्रेक कर लिया गया है अब आगी चल करके ये बात और सुक होने को जा रहा है हमारे प्यारे प्यारे जंता आप तो सब को जानते हैं कि शुरिणाब इनकी साथ है लेकिन अमेरिता गौाइडो को मान रखा है प्रीसिदेंट लेकिन हम लोग हमारा प्रीसिदेंट शुरिणाब निकॉलास मधूरो को अपना प्रीसिदेंट मानता है इसलिए वहाँ पर हरता जारी है अब देखो आगी चल करके क्या होने जा रहा है, मुसल्मानों के लिए खबर है, माहे रमजान के महिना आ गया है, आनल इत्वार को ये पहला तरावी के नमास होगा, और सो मुआर को पहला रोजा है, हर एक मस्जित में तरावी के नमास आद्वल रातरी को शुरू होंगे, और हर एक गुजारिस है, कि आप अपने बाल बच्चों के लिए, अपने तंदृष्टे के लिए, अपने जमाद के लिए, अपने मजभ़ के लिए, अगर आप रोजा रख सके तो आपको रोजा रखना चाहिए, अपने देश के लिए आप दूआ कीजे, आपका देश जो है, मुसीबत से बचे, और ह प्राथना कीजे कि वो लोग गलत रास्ता छोर करके और सही रास्ता पचलाए यहीं तुम्हारा दुआ रहेगा और यहीं सब बात कहिं करके हम आप लोग से इजास्ट चाहूँगा राद भी राद करके आप कहीं जाना ते हुश्यार से क्योंकि बारिस बहुत होता है और जहां जहां बारिश होता है काका, वहां पर मुसीबत है, क्योंकि ढाम पर, जूरा ढाम पर, साप, गोजर, कैमान, गोमसरे की आकर के बैटे हैं, जो आपको लपेट सकता है, इसलिए राद मिराद करके, ऐसे वही से कहीं नहीं जाना, क्योंकि घर के लोग को भी तकलीफ ह होता है, कि घर के वाले भाईया जी बाहर है, अभी तक आया नहीं, तो आप लोग अच्छा से रही हो, प्रेम से रही हो, आप लोग से फिर हम मुलाकात करेंगे, शुबरातरी, खुदा हाफीश!